दोस्तों नमस्कार TV1 इंडिया के खास बुलेटिन खबर दिन भर में आपका बहुत-बहुत स्वागत है क्रिसी कानूनों के खिलाब किसानों के आंदोलन के आज 6 महीने पूरे हो गए आंदोलन को यादगार बनाने के लिए आज किसान संगत्नों ने काला दिवस बनाया इसका समर्थन करने के लिए पंजाब में अनेक सानों पर लोगों ने अपने घरों पर काले जंडे लगाए किसान बीते 200 दिनों से मोधी सरकार के क्रिशिक कानूनों के खिलाप दिल्ली से लगी सीमाओं पर आंदुलन पड़टे हैं सिरो मरिय काली दल के प्रमुक्ह सुखवेर सिंग बादल ने मुक्तसर जिले के बादल गाओं सित अपने घर पर काला जंडा लगाया और केंदर सरकार से प्रदर्शन कर रहे किसानों की मांग स्विकार करने की अपील की एक दिन पहले ही कांग्रेस नेता नौजोट सिंग सिद्धू ने अपनी इमारत पर काला जंडा भराया था मोदी सरकार ने नए सूचना परद्योगी की नियम 2021 के जरिये सोशल मीडिया कमपणियों को अधिक से अधिक जबावदे और जिम्मेदार बनाने की कवायत तेज कर दी है इससे बौखलाए फेस्बुक के स्वामित वाले वाटसप ने नए सोशल मेडिया नेमों पर मोदी सरकार के फैसले के खिलाब दिल्ली उचनाले में चुनोती दी है वाटसप के एक प्रवक्ता ने इसकी पुष्टी करते हुए कहा कि आई टी नेमों के खिलाब 25 मई को दिल्ली उचनाले का दरवाजा कमपनी ने खटकटाया है वाटसप का कहना है कि इससे इंड टो इंड इंक्रिप्टेड संदेश की गोपनियता खत्म हो जाएगी वहीं मोदी सरकार की दलील है कि संदेश रिवाओं के लिए यह पता लगना जरूरी है कि किसी संदेश की सुरुवात किस ने की IPS अधिकारी सुबोद जासवाल को CBI का नया डाइरेक्टर बनाया गया है पियम मोदी, मुखिना अधिस, एनवी रमना और नेता प्रतिपक्षा अधिर डंजन चोधरी की सब्दस्रता वाली हाई पावर कमेटी ने CBI का नया बॉस बनाने को लेकर 90 मिनिट तक बैठक की इसके बाद सुबोद जासवाल के नाम पर मुहर लगाई गई जासवाल वरतमार में CISP के महा निदेशक है इसे पहले वे महाराष्ट ATS के चीफ रह चुके हैं और मुंबई पुलिस कमिशनर की भी जिम्मेदारी समाल चुके हैं 1985 बैच के IPS अबसर सुबोद जासवाल ने एक दसक से ज्यादा समय तक इंटिलिजेंस बीरो, SPG और रा के साथ भी काम किया है इने जासूसों का मास्टर भी कहा जाता है सुबोद जासवाल दो साल तक CBI के चीफ रहेंगे बीचन चक्रवाती तुफान यास बुद्वार सुब ओडिसातर से टकरा गया बालासोर से 50 किलोमेटर दक्षिट पस्चिम में केंदरित यह चक्रवास सुब नौ बजे तठीक शेतर से टकराया जिसके तुरंत बाद लेंडपॉल सुरू हो गया माना जा रहा है कि तिबृता वाले चक्रवास से कुछ घंटों तक लेंडपॉल जारी रहेगा इसके बाद तुफान के आगे बढ़ने की संभावना है यास का दबाव सबसे पहले धामरा बंदरगा के उत्तर और बालासोर जिलेके दक्षिन की तरफ देखा गया था एक्सचेंज के SME प्लेटफार्म पर सूची बढ़ किया जाएगा ताकि वे अपना IPO लाकर एक्विटी कोस्ट जमा कर सके पिछले साल सिर्फ 16 SME ने IPO के जरिये 100 करोड रुपे जुटाये थे असल में एक्सचेंज ने SME को एक्विटी बित्पोशल और सूची बढ़ दता के प्रती जागरू करने के लिए महमारी के दौरान 150 वेबिनार का आयोजन कर चुका है BSC का मानना है कि जागरूता की कमी की वज़ा से छोटी कमपनिया समस्ती है कि इस उची बद्ध होने पर अनुपालन ग्रेड और लागत बढ़ जाती है हलाकि ऐसा नहीं है आज साल 2021 का पहला चंद्रगहन लगने वाला है ग्रहन के दवरान चंद्रमा प्रत्वी के अंदेरी चाया से होकर उजरेगा लेकिन भारत में या एक उप चाया चंद्रगहन के रूप में ही दिखाई देगा 21 जनवरी 2019 के बाद से या पहला पूर्ण चंद्रगहन होगा रिपोर्ट के मुताबिक आज दिखने वाला चंद्रमा इस साल दिखने वाला सबसे बड़ा चांद होगा आज ही के दिन ततागत भगवान बुद्ध की भी जयनती मनाई जा रही है बुद्ध धर्म के प्रवर्तक भगवान बुद्ध ने दुनिया को शांती एहिंसा के साथ पंचसील का संदेश दिया था दुनिया के 18 से अधिक देशों में आज भी बुद्धिजम चलता है कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लेने वाले सक्स विलियम सक्सपियर की मौत होगा 18 साल के विलियम उर्फ बिल सक्सपियर ने मंगलवार को अंतिम सास ली परिवार के मताबिक सक्सपियर की मौत कोरोना से नहीं बलकि दूसरी बिमारी से हुई है बिल ने दिसंबर 2020 में कोरोना की पहली वैक्सिन ली थी वह दुनिया में वैक्सिन लगवाने वाले पहले पुरुस थे उनसे कुछ मिनट पहले ही एक 90 साल की मार्गरेट कीनन ने डोज लिया था असल में बिल का नाम मसूर अंग्रेजी लेखक विलियम सेक्स्पियर से मेल खाता है जिसकी वज़ा से वे काफी सुर्खियों में आ गए थे कांग्रेज के पुर्वध्यक्ष राहूल गांदी ने केंदर साशित प्रदेश लक्षदीप में नए नियमन के मसाओदे को लेकर आज केंदर सरकार पर जम कर निसाना साधा राहूल गांदी ने आरोप लगाया कि सागर महिस्थित भारत के इस आभुषण को नश्ट किया जा रहा है राहूल गांदी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि सागर में लक्षदीब भारत का अभूशन है लेकिन सत्ता में बैठे अग्यानी कट्रपंथी से नश्च कर रहे हैं मैं लक्षदीब के लोगों के साथ खड़ा हूँ राहूल गांदी मोधी सरकार के उस फैसरे से नाराज हैं जिसके जरिये लक्षदीब में नए नियमन की तयारी की जा रही है केंद्र की मोधी सरकार ने साथ राजियों में 143 खेलो इंडिया केंद्र खोलने का फैसला किया है इस पर कुल 14 करोड 30 लाख रुपे खच आएंगे इन केंद्रों को महराष्ट, मिजोरम, गोवा, करनाटक, मद्द परदेश और रुनाचल परदेश और मणीपूर में स्थापित करने की तयारी है खेल मंत्री किरैन रिजिजु ने बयान में कहा कि भारत को 2028 सुलंपिस में शिर्ष 10 देशों में सामिल करने का लक्ष है गोवा सरकार ने तहलका के संपादक तरुन तेशपाल केस में निचली अदालत के फैसले के खिलाप हाई कोट में चिनोती दी है तीन दिनों पहले तहलका के संपादक तरुन तेशपाल को गोवा की निचली अदालत ने महिला साथी के साथ कथित यौन शोशन के मामले में बरी कर दिया था कोट ने फैसला सुनाते हुए पुलिस की जाच और पीडिता के आच्रण को कटगरे में खड़ा किया गोवा में इस्थित मापुसा की अतरिक्त सत्र अदालत ने तरुन तेशपाल को बरी करते हुए कहा कि गोवा पुलिस ने पांच सितारा होटल की पहली मंजिल के CCTV फुटेश को नश्ट कर दिया इसके खिलाब गोवा सरकार ने उच्च नायले में फैसले को चुनोती दी है महराष्ट के महाविकास अगारी सरकार के लिए जी का जंजाल बने आई पीए सबसर परंबीर सिंग पर एक क्रिकेट सटेबाज ने गिरफतारी से बचाने 10 करोड मांगने का संगीन आरोप लगाया है सटेबाज के मुताबिक मुंबई के पुर्व पुलिस आयक्त परंबीर सिंग ने उससे कहा था लेकिन मुंबई नौइमबई समेत महराष्ट और देश दुनिया की ताजातरीन खबरों के लिए देखते रहे टीवीवन इंडिया नमस्कार